मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली को सबसे पहले तो गुड मॉर्निंग और गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाई हो। तो आज हम बनाते हैं गणतंत्र दिवस स्पेशल मिठाई, वो भी बिना गैस चलाए हुए सिर्फ पाँच मिनट में, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनती है। तो चलिए हम झटपट से बना लेते हैं बिना गैस चलाए हुए एक साथ दो तरीके की मिठाई, जिसके लिए हमने यहाँ पे ले लिया मिक्सी का जार। इसमें डाल देंगे हम पंद्रह बीस काजू और साथ में डाल देंगे पंद्रह बीस पिस्ता और इसी के साथ डाल देंगे आठ दस बादाम। इन सबको हम दरदरा ग्राइंड करके निकालेंगे एक बाउल में और अपना पूरा बाउल में डालने के बाद बाउल कर देंगे साइड में। फिर से हम इसी मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें फिर से हम डाल देंगे अपने बचे हुए पंद्रह बीस बादाम और पंद्रह बीस ही काजू हैं और पंद्रह बीस पिस्ता। और इसी में डाल देंगे हम आधी कटोरी नारियल का बुरादा, जिसको कहते हैं डेसिकेट कोकोनट, और साथ में डाल देंगे आधी कटोरी चीनी और इन सबको हम खूब बढ़िया से पीस लेंगे। इन सबको हमने एक बार ग्राइंड कर लिया है और इसी में डाल देंगे हम आधी कटोरी से थोड़ा ज़्यादा मिल्क पाउडर और इन सबको हम मिक्सी जार को रोक रोक के इनको खूब बढ़िया से हम ग्राइंड कर लेंगे। तो इनका हमने खूब बढ़िया से पाउडर बना लिया है। और अब ले लिया हमने बाउल, जिसमें हमने ड्राई फ्रूट खाली पीस के रखे थे और एक चम्मच जो हमने पाउडर भी बनाया है, एक चम्मच पाउडर इसमें डाल देंगे और इनको अच्छे से कर देंगे मिक्स। और यहाँ पे हमने ले लिए फ्रेश मलाई, जो कि दूध के ऊपर पड़ती है वही मलाई है ये नॉर्मली। और इसमें से हम डाल देंगे आधा चम्मच मलाई और इसमें डाल देंगे एक पिंच से थोड़ा सा कम ग्रीन फूड कलर और इसका मैं बढ़िया सा डो बना के इसको कर देते हैं साइड में। तो देखिए हमारा कितना बढ़िया डो बन गया हरा हरा सा। तो यहाँ पे हमने फिर से वही बाउल ले लिया है और उसमें जो हमने अपने मिक्सी में ग्राइंड किया था सारा कुछ निकाल लेंगे बाउल में और इसको एक बार करते हैं खूब बड़े से मिक्स। और इसमें हम डालेंगे अपनी बची हुई मलाई। तो यहाँ पे हम एक साथ सारी मलाई नहीं डालेंगे, तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के मलाई डाल दी है। और इसको खूब बढ़िया से मिक्स करते हुए इसका भी एक डो लगा लेंगे। मलाई थोड़ी थोड़ी डालें, नहीं तो आपका डो गीला हो जाएगा। तो ये देखिए मेरे एक चम्मच मलाई में बढ़िया डो हमारा बनके तैयार हो गया है। अब इसमें से हम आधा डो निकाल लेंगे और इसको रखेंगे फॉइल पेपर पे गोल करके और ऊपर से एक फॉइल पेपर और रखेंगे इसके और इसको हम बढ़िया सा बेल लेंगे। बहुत पतला नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा मोटा ही इसको हम बेल लिए हैं। और अब यहाँ पे हमने जो ड्राई फ्रूट का डो बना के रखा था उसमें से आधा ले लेंगे और इसको हम पतला से ऐसे रोल बना लेंगे। बहुत पतला नहीं बनाना है, एक ऐसे ही रोल बना लेंगे। और इसको अपने हमने जो हमने बेल के रखा है उसके ऊपर इसको हम रख के ऐसे फैला देंगे हाथों से। फैलाने के बाद में इसको हम टाइटली रोल कर देंगे। इसी फॉइल पेपर से रोल करते जाएंगे, फिर इसको खोल लेंगे, फिर इसको हम टाइट से रोल कर देंगे। तो इसका हम बना लेते हैं बढ़िया सा एक रोल। तो देखिए हमारा कितना बढ़िया सा रोल बन के तैयार हो गया है। और इसको इसी में लपेट के हम रख देते हैं 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और यहाँ पे हमारा जो आधा डो बचा था उसको ले लिए हैं और ग्रीन वाला भी अपना डो ले लिए हैं हम, जो हमने खाली ड्राई फ्रूट का बनाया था। और इसमें से हम छोटी छोटी लोइयाँ निकाल के रख देंगे गोली बना के।
और अब यहाँ पे हम अपना ये डो ले लेंगे, इसमें से एक नींबू आकार की हम लोइयाँ तोड़ लेंगे और इसको गोल गोल करके हम जैसे आलू की पूड़ियाँ बनाते हैं वैसे इसको हम गोल गोल एक कटोरी बना लेंगे। अपना ग्रीन वाला इसमें ड्राई फ्रूट का मिक्सर रख के और इसको गोल गोल करके हम बंद कर देंगे। ये बहुत ही आसानी से ऐसे रोल हो जाएगा, ना ये आपका टूटेगा ना ये आपका फटेगा, क्योंकि हमने इसमें मलाई डाली है तो इससे ये चिकना चिकना हो रखा है। तो आपका बिल्कुल बढ़िया से लड्डू बन के तैयार हो जाएंगे। एक हम आपको और दिखाते हैं, देखिए कितनी ईजी तरीके से बन गया है। तो हमारे देखिए एक साथ में दो मिठाई बन के तैयार हो गई हैं, वो भी बिना गैस जलाए हुए। इस रक्षाबंधन आप बना के मिठाई को एंजॉय करिए। आज तो मैंने बनाई है गणतंत्र दिवस स्पेशल मिठाई, आप इसको रक्षाबंधन में बना के खा सकते हैं, ये बहुत ही ईजिली बन जाती है। तो देखिए हमारे सारे लड्डू बन गए हैं। और अब यहाँ पे हम ले लिए नारियल का थोड़ा सा बुरादा और उसमें अपने लड्डू को हम ऐसे ही डाल के कोट कर देंगे। तो देखिए हमारा कितना बढ़िया लड्डू बन के तैयार हो गया है। ऐसे अपने सारे लड्डू को हमने कोट कर लिया है और अब इसको थोड़ा सा हम गार्निश कर देंगे। तो इसके ऊपर हम येलो फूड कलर से बिंदिया लगा दिए हैं, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और इसी के ऊपर हम पिस्ते की कतरन लगा देंगे। तो ये देखिए पिस्ते की कतरन लगा दी, हमारे कितने टेस्टी और हेल्दी लड्डू बन के तैयार हो गए हैं झटपट से और बिना गैस जलाए हुए। और यहाँ पे 10 से 15 मिनट हो गया है, हमने अपने रोल को निकाल लिया है फ्रिज से बाहर और इसको अब हम खोल लेते हैं। तो देखिए हमारा रोल भी खूब बढ़िया से सेट हो गया है। इसको हम आराम से निकाल लेते हैं। तो इस रक्षाबंधन दोस्तों ये मिठाई बना के ज़रूर खाइए, मज़ा आ जाएगा और बिना गैस जलाए बन के तैयार हो जाती है। और ड्राई फ्रूट की मिठाई है, टेस्टी भी है और हेल्दी भी है और बिल्कुल प्योर मिठाई बन के घर में आपकी 10 मिनट से भी कम टाइम में बन के तैयार हो जाती है। तो देखिए हमने अपने रोल को निकाल लिया है और इसको गार्निश कर देते हैं हम चांदी के वर्क से। ये पूरी तरीके से दोस्तों ऑप्शनल है, आपका मन हो तो आप वर्क करिए चांदी के इस पर और नहीं तो आप नहीं करिए, वैसे भी बहुत टेस्टी लगेगी मिठाई। ये देखिए हमने वर्क लगा दिया तो इससे थोड़ी सी और खूबसूरती बढ़ गई हमारी मिठाई की। तो इसको हम अच्छे से काट लेते हैं। तो इसको हम ना ज़्यादा मोटा पीस काटेंगे ना ज़्यादा बारीक काटेंगे, मीडियम आकार के इसके पीस सब काट लेते हैं। तो देखिए हमारे पीस कितने ईजिली कट भी जा रहे हैं क्योंकि हमने फ्रिज में रख दिया था तो मिठाई हमारी अच्छे से सेट हो गई है। तो देखिए देखने में कितनी खूबसूरत लग रही है हमारी मिठाई। तो इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में और इसको हम कर लेते हैं एक साथ सर्व दोनों मिठाइयों को। एक आपको हम तोड़ के दिखाते हैं, देखिए कितनी बढ़िया माउथ मेल्टेड मिठाई बनके तैयार हुई हमारी, मुंह में रखते ही घुल जाने वाली। और आपको लड्डू भी हम कट करके दिखाते हैं, ये भी उतने ही टेस्टी और डिलीशियस बने हैं। तो इस रक्षाबंधन दोस्तों इस मिठाई को बना के खाना तो बनता है, ये बहुत ही ईजी बनती है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर करिए, लेकिन बना के खाइए दोस्तों, ये बहुत मज़ेदार सी मिठाई है और झटपट से बन जाती है। और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.